तो नमस्कार और स्वागत है आप सभी का Study Circle पे। और अभी हम पढ़ रहे हैं जीवाणु और उनसे होने वाले रोगों के बारे में। तो थोड़ी सी अगर जीवाणु जीवाणु या बैक्टीरिया के बारे में जान लें तो बैक्टीरिया एक कोशिकीय जीव होते हैं। जिस तरह से प्रोटोजोआ होते हैं उस तरह बैक्टीरिया भी एक कोशिकीय जीव होता है। लेकिन फ़र्क सिर्फ इतना होता है कि बैक्टीरिया में जो केंद्रक होते हैं वो अनुपस्थित होते हैं, यानी कि बैक्टीरिया में केंद्रक नहीं होते और ये प्रोकैरियोट्स किस्म के होते हैं, यानी कि इनमें अगर केंद्रक उपस्थित होते भी होंगे या होते हैं कुछ कुछ में तो उनमें कोशिका भित्ति नहीं होती और वो बिखरे हुए पाए जाते हैं। कोशिका भित्ति नहीं होती और वो बिखरे हुए पाए जाते हैं, यानी कि इनमें लगभग केंद्रक नहीं होता जीवाणुओं में। इसके अलावा इनमें कोशिका भित्ति पाई जाती है जीवाणुओं में, यानी कि इनका जो बाहरी आवरण होता है वो एक भित्ति से ढका होता है। इसके अलावा ये संसार में हर जगह पाए जाते हैं। जो जीवाणु होते हैं इस प्रकार के होते हैं कि ये जो धर ये जो संसार है, पृथ्वी है, उस पर उसके जो मिट्टी है उसमें अम और अम्लीय क्षेत्र हैं वहाँ पाए जाते हैं, गर्म जलधाराओं में पाए जाते हैं, यहाँ तक कि ये नाभिकीय पदार्थ जो होते हैं उनमें भी ये पाए जाते हैं। इसके अलावा भूपर्पटी में और कार्बनिक पदार्थों और पौधे और जंतुओं के शरीर में भी ये पाए जाते हैं। और अगर जंतु के शरीर की बात करें तो हमारे खुद के आहार नाल में जीवाणु पाए जाते हैं जो कि हमारे भोजन को पचाने का कार्य करते हैं। तो कुछ बैक्टीरिया जो होते हैं अच्छे होते हैं और कुछ जिनसे बीमारी फैलते हैं। तो अब हम बात कर लें थोड़ी सी और जीवाणु के बारे में। तो अठारह सौ बयासी ईस्वी में रॉबर्ट कोच के द्वारा कॉलरा और टीबी के जीवाणुओं की खोज की गई थी और रॉबर्ट कोच को सन 1905 में नोबेल पुरस्कार दिया गया था चिकित्सा के क्षेत्र में। और अब बात कर लें कि जीवाणुओं से कौन-कौन से रोग फैलते हैं और उनसे कौन से अंग प्रभावित होते हैं और लक्षण क्या हैं। तो पहला बीमारी जिसकी अगर हम बात कर लें तो वो है टिटनेस, जो कि क्लोस्ट्रीडियम टेटनी के द्वारा फैलता है या इसे, और इससे जो टिटनेस में जो अंग प्रभावित होता है वो तंत्रिका तंत्र प्रभावित होता है। और इसका लक्षण ये है कि शरीर में तेज़ बुखार हो जाता है, शरीर में ऐंठन होता है और जबड़ा बंद होने लगता है। ये टिटनेस का लक्षण है। और दूसरी जो नेक्स्ट बीमारी है वो है हैजा, जो कि विब्रियो कॉलेरी से फैलता है बैक्टीरिया से, और इससे प्रभावित होने वाला अंग शरीर का आंत है और इससे लगातार दस्त और उल्टी होती है। ये हैजा, हैजा का एक लक्षण है और ये विब्रियो कॉलेरी बैक्टीरिया से फैलता है। इसके बाद नेक्स्ट है टाइफाइड, जो कि साल्मोनेला टाइफी बैक्टीरिया से फैलता है और इससे शरीर का जो अंग प्रभावित होता है वो आंत है और इसमें क्या होता है कि तेज़ बुखार होता है और सर में दर्द होता है।
और नेक्स्ट बात करें तो वो है क्षय रोग या टीबी, जो कि माइक्रोबैक्टीरियम ट्यूबरकुलोसिस से होता है ये। और इसमें जो लक्षण है ये है कि बार बार खांसी के साथ कफ आता है और कफ के साथ खून भी निकलता है, ये टीबी का लक्षण है। और अगर हम बात करें कि टीबी में कौन सा अंग प्रभावित होता है तो वो है फेफड़ा। इसके बाद जो नेक्स्ट डिजीज़ है, ये बीमारी है जो कि बैक्टीरिया से फैलता है, वो है डिफ्थीरिया, जो कि कोरोनी बैक्टीरियम डिफ्थीरी जीवाणु जिम्मेदार है इस रोग के लिए। और इस रोग में क्या है, शरीर का श्वास नली जो होता है वो प्रभावित होता है और इसके लक्षण ये है कि सांस लेने में कठिनाई होता है और दम घुटता है। ये डिप्थीरिया बीमारी का लक्षण है। और नेक्स्ट है प्लेग, या जिसे ब्लैक डेथ भी कहा जाता है। ये यर्सिनिया पेस्टिस जीवाणु से होता है, फैलता है ये। और इसमें क्या है कि बहुत तेज़ बुखार होता है और शरीर पर गिल्टी बनने लगती है और इससे शरीर का फेफड़ा प्रभावित होने लगता है। और नेक्स्ट है काली खांसी, जो कि हीमोफिलस पर्टुसिस जीवाणु से होता है और इसमें लक्षण ये है कि लगातार खांसी आता है। और इसके अलावा काली खांसी में शरीर का स्वतंत्र श्वसन तंत्र प्रभावित होता है। और नेक्स्ट जो डिजीज़ है वो है निमोनिया, और ये डिप्लोकोकस न्यूमोनी जीवाणु या बैक्टीरिया से ये रोग फैलता है। और इसमें लक्षण ये है कि शरीर पर तेज़ बुखार हो जाता है, फेफड़ों में सूजन हो जाता है और मेनली ये बच्चों को बहुत ज़्यादा प्रभावित करता है निमोनिया, और इससे जो प्रभावित अंग है वो है फेफड़ा। नेक्स्ट है कुष्ठ रोग या लेप्रोसी, जो कि माइकोबैक्टीरियम लेप्री के द्वारा होता है। और इसके लक्षण ये है कि शरीर पर चकते चकत्ते उभर आते हैं, तंत्रिका तंत्र प्रभावित होने लगती है और इससे जो मेन जो शरीर का अंग प्रभावित होता है वो है तंत्रिका तंत्र और त्वचा। नेक्स्ट है गोनोरिया, जो कि जिसके लिए नाइसेरिया गोनोरियाई बैक्टीरिया जिम्मेदार है और इसका लक्षण यह है कि मूत्र मार्ग में सूजन हो जाता है और इसका जो मेनली प्रभावित अंग है वो मूत्र मार्ग, वही प्रभावित होता है इससे। और नेक्स्ट डिजीज़ है सिफिलिस, जो कि टेपोनमा ट्रेपोनेमा पैलिडम जीवाणु इसके लिए जिम्मेदार है और इसमें लक्षण ये है कि शिश्न में या पेनिस में घाव हो जाता है और इससे जो प्रभावित अंग है वो शिश्न ही है या पेनिस जिसे कहते हैं वो है। और मेनली ये होता है कि ये असुरक्षित यौन संबंध से होता है और बहुत ज़्यादा ही ये यौन संबंध बनाने से ये बीमारी होता है। और लगभग भारत में हर साल एक मिलियन यानी कि दस लाख लोग इससे प्रभावित होते हैं। तो ये था बैक्टीरिया और उनसे होने वाले रोग के बारे में संक्षिप्त जानकारी। नमस्कार, जय हिंद, जय भारत।